और आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताते हैं जो कि 20 साल पहले दिल्ली में आई और दिल्ली में आकर इसने एकदम नक्षा बदल दिया दिल्ली में ट्राफिक की शकलो सूरत बदलने वाली लोगों का आना जाना सुगम बनाने वाली अगला स्टेशन बोलने वाली दिल्ली मेट्रो को 20 साल हो गए हैं मैं सबसे पहले इससे पहले की और आगे बढ़ूं और आपको एक खास महमान से मिलाओं आपको ये बता दूं कि दिल्ली मेट्रो को 20 साल हुए और इसी चैनल में 20 साल पहले उसकी रिपोर्टिंग भी हुई थी 2002 में दिसंबर के महीने में कैसे ये मेट्रो लॉंच हुई थी और कैसे आज इसने नक्षा बदल दिया है दिल्ली का और दिल्ली क्या और कई शहरों का उसकी शुरुवात कैसे हुई ये देखिए दिल्ली वालो ने बरसों से एक सपना देखा था आज वो सपना साकार हो रहा है नेट्रो दिल्ली की एक बड़ी आवश्यक्ता थी आज वो पूरी हो रही है ये जली मेट्रो रेल मूंग करना को शुरुवा के आज वो पूरी में पूरी काड डाली का सिस्ट्म था वो बहुत अच्छा था था ये लंडन की थैसा था हो तो देखा आपने 20 साल हो गए हैं इस बात को 20 साल इससे ये भी अंदाजा लगता है कि हम लोग कितने बूड़े हो गए हैं 2002 में रिपोर्टिंग शुरू की थी और ये असाइन्मेंट कवर करने का सौभाग ये भी प्राप्त हुआ था और आईए अब आपको सीधा मिलवाते हैं मेट्रो की आवास से दो लोग हैं जिनकी आवास सुनने को मिलती है एक है शम्मी नारंग जी और एक है रीनी सिमौन खन्ना जी रीनी जी आपका बहुत-बहुत स्वागत देखें मेट्रो अंकल की तरह तो शमी नारंग जी को बुलाया जाता है लेकिन आप दोनों की आवाज अगर असी के दशक में नब्वे के दशक में आप टीवी एंकर की तरह मशूर थे तो इस युग के लिए इस जेनरेशन के ल जाते हैं और उसकी शुरुवात आजी के दिन 20 साल पहले हुई थी आपको लगता था कि यह इतना लंबा सफर इतना यादगार बन जाएगा यादगार तो बनेगा यह पता ही था था दिली की धरकन है बिली Metro so why would it not be something that would last forever I think it was it was very lucky for us to be selected both Shami and I and we are very very इसालो जैसे वे एके फरके आदिश अविना एको फे सबस्ट मेघे वहां था जैसे मेछी एकोई सबस्ट रदेंbilir हैंद च्यांति अविनांज आ υधने प्लोडवांद टौजी जैस एके वे मोuba मेंड़ सितना थाली नौट अविना थे बॴशाओ ऑंवा शबया आपको यह तो मालूम था कि एक जरूरत है जिसकी जरूरत की आपूरती हो रही है अपको लगता है कि इस दिन को याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि एक शेहरों के ट्रांसपोर्ट का बदलाओ इसी दिन शुरू हुआ था बीस साल पहले जी संकेट I would like to also emphasize the fact that you know as part of a public transport system the Delhi Metro is unique in many ways not only does it help the public reduce the carbon footprint you'll be happy to know that it's also a low energy project so in many ways it is it is a very important lifeline of any city as far as the other metros are concerned I think we stand out Delhi Metro stands out as being one of the best metros even even when you compare it internationally आपने मैंशन किया कि लंडन का त्यूब या New York का मेट्रो आप देखोगे तो cleanliness efficiency there is space for everybody yes these days it is a little crowded but we still manage to keep it clean we still manage to run it on time we've got special arrangements for women we've got special arrangements for the disabled so I don't see it it's being something that you know I think I think a lot of us have now got used to the fact that ये तो होता है there is an expectation there is an expectation and there is also the fact that Delhi Metro has met those expectations so you are you're quite pampered in a city like Delhi to have these facilities आचा मैं एक सवाल आप से पूछना चाता था रिनी जी आप आप संभवता आप भी Metro में गई होंगी आपको ताजुब नहीं होता है कि बाहर लोग जो हैं वो साफ सफाई को ले करके उस तरीके से स्ट्रिक नहीं रहते हैं और Metro station के अंदर घुसते ही और train के अंदर घुसते ही यह वही लोग हैं जो कि बाहर भले ही गंदा कर रहे हैं आप सोचे पहली Metro कहां चली सबसे भीड़बार वाले इलाके में जहां यह माना जाता था कि वहां पर जी शादरा से चली थी बिलकुल बिलकुल आप सोचो कि मतलब एक जगा जो विच इस लाइक जो विच आपको भी दूंगा और शंवी नारंग जी को भी दूंगा क्यूंकि आप लोगोंने अनौंस्मेंट कर करके इतना डरा दिया लोगों को कि गंदा मत करो दंडनिया अपरात है इस चकर में डर गए होंगे जी तो हमारी आवाजों से शायद लोग डरे हों पर मुझे डर की बात नहीं है I am more you know happy to be the friend of the people who are traveling through the metro to be able to guide them and give them the right advice you know whether it is an emergency whether it is a normal day so I think that is very important you know to have a friendly voice which is there and which is helping you to you know there are lots of struggles that you go through and when you're sitting in the metro you've got time to go and examine those struggles so it's nice to have a voice which is a little friendly एक मेरा आखरी सवाल आपसे मैं पूछना चाहता हूँ देखे शमी नाराइग जी आये थे यहां पर और कुछ 20-21 साल के हमारी एकदम यंग कॉलीग्स वो उनको मिली मैं उनको समझा रहा था कि यह एंकर थे बहुत फेमस और यह और जैसे उन्होंने शाबाज बेटा बोला तो तुरंत वो सारी लड़कियां बोल पड़ी अरे अगला सेशन वाले अंकल तो उनकी पहचान यह हो गई है आपके साथ ऐसा होता है कि राह चलते लोग बोलते हैं तो मेट्रो वाली हैं आपको आशचेर होगा कि जब मैं पहली बार I think 2011 में एक रपोर्टर थे जो आये थे किशन कौशिक के में धू अज़ड़ी बढहरा थे में रामके सब्सक्राइख रस आखेंचान 25osa घृटर बें कि अटाव्या यकीन नहीं हो सकती है। फिर पूछी लिया उन्होंने के आप शायद अंधर भी बोलती है। मैंने का हाँ वो ही हुआ। वो ही हुआ। So it is nice, एक एक अपन होता है, एक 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 रिलेशनशिप हो जाती है। Lots of people who travel, people who know me, they have children who travel in the metro and they all start having conversations with Rini auntie who is sitting somewhere in the train for them. उनको यह नी पता है कि वो Rini auntie नहीं है train में। पर वो बलते हैं कि Rini auntie, रुको रुको हमें उतरना है। रुको रुको हमें कुछ और देखना है। So there are these episodes, the latest, Tankit you'll be happy to know, I was shocked in fact. I got an email on the 23rd of November from a young girl who was going to meet her fiancé after several years. And this fiancé is in the army, so he was going to come and meet her at Rajiv Chok. And she wrote to me saying that I want to read out a love poem to him. Is it possible for you to read it out to him? So that publicly, publicly they will be able to acknowledge that. लोग आपसे बताईए, यह सब भी करवा रहे हैं। लेकिन Rini जी यह यादे हैं जो आपने बटोरी हैं। और मेरे खाल से, congratulations to you, आपको भी बहुत-बहुत बढ़ाई इस यात्रा के लिए, 20 साल की इस यात्रा के लिए। Delhi Metro should be congratulated for an excellent service. Mr. Sridharan has done us proud by starting this service and now it's being emulated across the country and I think we have to give him credit. बिल्कुल. Rini जी बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत-बहुत बढ़ाई आपको. Thank you so much. Thank you. Thank you. चलिए, एक break के लिए रुकते हैं, break के बाद जब आएंगे तो आपको बताएंगे कि बेटी हो तो ऐसी.